Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा सभी बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। डियर स्टूडेंट्स, magnet brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की online school education 100% free provide करता है। साथ ही साथ बहुत आई I mean mean, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी प्रोवाइड किए जाते हैं एब्सोल्युटली फ्री। इसी के साथ आ गई हैं अब मैग्नेट ब्रेन्स बुक्स और ई बुक्स, जिनमें है एमसीक्यूज, सैंपल पेपर्स, पीवाईक्यू, सभी बहुत सारे ढेर सारे क्वेश्चंस की बौछार है यहाँ पर, सफलता की कुंजी है ये। तो यहाँ पर आप जाइए जरूर और अपने जो डिस्क्रिप्शन है उसमें लिंक दी है उसको देखिए और बुक्स का भरपूर फायदा उठाइए, क्योंकि ये बुक्स आपको हर एक एग्जाम को क्रैक करने में आपकी हेल्प करेंगे। अब चलते हैं इस वीडियो की तरफ। abhivyakti aur madhyam के हमने पार्ट छह कंप्लीट कर लिए हैं और पार्ट सात भी शुरू कर चुके हैं। नाम है natak likhne ka vyakaran. अब नाटक क्या है, नाटक कैसे लिखा जाता है, नाटक की भाषा शैली कैसी होती है। नाटक तो दृश्य और श्रव्य माध्यम दोनों ही है, जिसे पढ़ा भी जाता है, लिखा भी जाता है, देखा भी जाता है। तो ये कैसे कविता या कहानी या उपन्यास से अलग तरह से एकदम उत्कृष्ट शैली है, ये भी हमने जाना। तो इसी चैप्टर के करने वाले हैं हम NCERT Solutions. जी हाँ, जिसमें जितने भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों के अर्थ को जानकर उनके उत्तरों को जानेंगे। ठीक है, तो मैं बस आपसे यही कहूंगी कि ध्यानपूर्वक सुनिएगा, मेरे साथ बने रहना शुरू से लेकर अंत तक, ताकि किसी भी प्रश्न का आपको ऐसा ना लगे कि यार इसका अर्थ क्या है और कैसे इसका हम उत्तर लिखें। क्लियर है? तो चलो चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, नाटक की कहानी बेशक भूतकाल या भविष्यकाल से संबंध हो, तब भी उसे वर्तमान काल में ही घटित होना पड़ता है। इस धारणा के पीछे क्या कारण हो सकते हैं? चाहे वो नाटक की कोई भी स्टोरी या कहानी हो, चाहे वो भूतकाल की हो, चाहे भविष्यकाल की हो, लेकिन हमेशा इसे वर्तमान काल में ही दर्शाना होता है। आखिर इसके पीछे क्या कारण है? हमने पढ़ा था, क्या आप में से कोई बता सकते हैं कि इसके पीछे क्या कारण है? देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये कि दर्शक जो कि नाटक देख रहे हैं, श्रोता जो सुन रहे हैं और जिस भी तरह की जो ऑडियंस है वो नाटक को देखने आ रही है, तो वो ये नहीं सोचेगी कि भाई ऐसा हुआ था, मैं जा रहा था, मुझे वो मिल गया था, ऐसा नहीं। उसमें पास्ट टेंस में जाकर वो पुनः क्या करेगी, हर एक व्यक्ति को, हर एक दर्शक को वर्तमान में ही जीना होता है और वर्तमान को ही वो देखना चाहता है। संभवतः और भी बहुत सारे कारण रहे हो, तो देखते हैं कि नाटक की कहानी भले ही भूतकाल या भविष्यकाल से संबंध हो, तब भी उसे वर्तमान काल में ही घटित होना पड़ता है। इस धारणा के पीछे निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। यहां पर लिखा है निम्नलिखित कारण होते हैं नहीं, हो सकते हैं। पॉसिबिलिटीज दर्शाई है, संभावनाएं दर्शाई है कि हो सकता है कि ये भी कारण हो।
नाटक साहित्य की अन्य विधाओं से अलग एक दृश्य विधा है, ठीक है। दृश्य विधा समझते हो, जो देखी जाती है। इसमें हम भूतकाल एवं भविष्यकाल की घटनाओं को मंच पर वर्तमान काल में घटित होते देखते हैं, तभी जो दर्शक हैं उनका इंटरेस्ट बना रहता है, उनकी रोचकता बनी रहती है कि हाँ भाई हो रहा है, ठीक है। भूतकाल की घटना चाहे ऐतिहासिक हो या पौराणिक हो, उसको भी कविता या उपन्यास के रूप में पढ़ा या सुना तो जा सकता है, पर वर्तमान में घटित होते हुए देखा नहीं जा सकता। अब चाहे वो ऐतिहासिक हो कोई भी घटना, चाहे पौराणिक हो, जैसे वेद पुराण की हम बात कर लें, महाभारत की हम बात कर लें, भागवत गीता की हम बात कर लें, ठीक है, कुरान की बात हम कर लें, गुरु ग्रंथ साहिब की हम बात कर लें, और भी ऐसी कई पौराणिक कथाएं जिनमें हम पढ़ सकते हैं। हाँ, तब ये हुआ करता था, दानवीर राजा कर्ण हुआ करता था, मित्रता में अपना एक अलग परिचय दिया कर्ण ने, उसको पता था कि हार निश्चित है, फिर भी उसने मित्रता निभाई। ये सब हम पढ़ते आ रहे हैं। लेकिन अब चूंकि जो वर्तमान काल में हम देख पाते हैं उन्हीं को, जिसको हम पढ़ना चाहते हैं, जो हमें पढ़ने में बहुत रोचकता प्रदान करती हैं, उनको हम वर्तमान काल में घटित सिर्फ और सिर्फ नाटक के माध्यम से ही देख सकते हैं, ठीक है। तो उन सबको सिर्फ पढ़ा या सुना तो जा सकता है, लेकिन वर्तमान काल में घटित होते हुए नहीं देखा जा सकता। तो इसके लिए क्या करेंगे? इसके लिए हम क्या करेंगे बताइए? नाटकों का निर्माण करेंगे। पौराणिक कथाओं पर, ऐतिहासिक लोक कथाओं पर आधारित नाटकों की रचना करेंगे और नाटक के माध्यम से जो भी कैरेक्टर्स प्ले करेंगे, जो भी भूमिका निभाई जाएगी वो वर्तमान काल में निभाई जाएगी, ताकि सभी प्रकार से ऐसा जाना जाए कि बिल्कुल हमारे सामने ही कर्ण है, अर्जुन है, सब कुछ है, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। संवाद चाहे कितना भी तत्सम और क्लिष्ट भाषा में क्यों ना लिखे गए हों, स्थिति और परिवेश की मांग के अनुसार यदि वे स्वाभाविक जान पड़ते हैं तो उनके दर्शक तक संप्रेषित होने में कोई मुश्किल नहीं है। क्या आप इस बात से सहमत हैं? इसके पक्ष या विपक्ष में अपने तर्क दीजिए। प्रश्न समझ में आया? प्रश्न में ये पूछा गया है कि संवाद में जिस जैसे नाटक का जो संवाद होता है, कॉन्वर्सेशन होता है, वाद विवाद होते हैं, तो जो संवाद लिखे जाते हैं उनमें भाषा कितनी भी क्लिष्ट क्यों ना हो, आ, कितने भी तत्सम शब्दों का प्रयोग क्यों ना हो, उसके बाद भी जब वो पूरा परिवेश के अकॉर्डिंग उन्हीं शब्दों की मांग रहती है तो वो उन शब्दों के अर्थ भी अपने आप समझ में आ जाते हैं। क्या आप इस बात से सहमत हैं कि नाटक में जिस तरह की शब्दावली का प्रयोग होता है वो दर्शकों को परिस्थिति के अनुसार समझ में आ जाती है? क्या लगता है आपको कि हाँ, किसी भी तरह के शब्दावली हो, किसी भी शब्दावली का प्रयोग किया गया हो, नाटक को देखकर समझ में आ जाता है कि भाई ये अर्थ हो सकता है, भले ही उस शब्द का अर्थ ना पता हो, पता ना हो, लेकिन फिर भी स्थिति के अनुसार हमें समझ में आ जाता है कि वे ये कहना चाहते हैं।
जैसे मान लो कुछ है कि दो लोगों में वार्तालाप चल रहा है और वो एक दूसरे से कह रहा है कि देखिए मैं आपको प्रत्यक्ष रूप से ये बात समझा देता हूँ, चाहे तो आप इसको परोक्ष समझें या प्रत्यक्ष समझें। तो समझ में आया परोक्ष मीन्स क्या है, चाहे तो डायरेक्टली हो जाइए या इनडायरेक्ट कह दीजिए। परोक्ष का मतलब अप्रत्यक्ष। समझ में आता है कि जिस तरह की शब्दावली या जिस तरह के संवाद का प्रयोग चल रहा होता है उसमें समझ में आ जाता है कि इसका अर्थ क्या है। अपना विचार यह है। अब देखते हैं उत्तर। नाटककार नाटक के कथानक के माध्यम से जो कुछ कहना चाहता है उसे वह नाटक के पात्रों के बीच होने वाले संवादों से ही अभिव्यक्त करता है कि जो कुछ भी उसे उससे कहना है, एक दूसरे से कहना है, वो संवाद के माध्यम से ही कहेगा ना। ठीक, ऐसा करते हुए ऐसा नहीं लगना चाहिए कि वह पहले से निश्चित विचारों को व्यक्त कर रहा है। अर्थात जो भी पात्र हैं जो एक दूसरे से विचार अभिव्यक्ति कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं लगना चाहिए कि ये रटे रटाए डायलॉग्स बोल रहे हैं। ऐसा लगना चाहिए कि जो परिस्थिति की मांग है, जिस तरह का परिवेश है, वो उस तरह का माहौल क्रिएट करते हुए अपने आप वो नेचुरल, मतलब एकदम सहज रूप से अपनी बातों को कह रहे हैं, ना कि आ, कोई स्क्रिप्टेड है। ऐसा नहीं लगना चाहिए। ठीक है, लिखा है ना कि ऐसा नहीं लगना चाहिए कि पहले से निश्चित विचारों को व्यक्त कर रहा है। इन विचारों और इनमें निहित शब्दों को बोलने वाले पात्र मंच पर सचमुच के हाड़ मांस से युक्त जीवंत प्राणी होते हैं, ना कि कविता, कहानी और उपन्यास में उपस्थित रहने वाले शाब्दिक चरित्र। अब क्योंकि नाटक में तो सब हम और आप मतलब व्यक्ति ही रहते हैं ना, जो डायलॉग्स बोलते हैं, जो पिता की भूमिका, माता की भूमिका, नौकर की भूमिका, बच्चे की भूमिका, सबकी भूमिका निभाते हैं। ऐसा तो नहीं है कि वो उपन्यास या कहानी की तरह शब्दों के ही चरित्र हैं, है ना, जीवित है ना, तो वो अपने हाव और भाव और विचारों को व्यक्त करते हैं, तो अपनी भाषा में व्यक्त करते हैं। अतः संवाद जितने सहज और स्वाभाविक होंगे उतने ही दर्शक के मर्म को छुएंगे। तो बस यहाँ पर यह कहा गया है कि अत्यधिक क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग ना हो, अत्यधिक तत्सम शब्दों के प्रयोग से बचा जाए, ताकि जो भी दर्शक हैं वे आसानी से ये समझ पाए और जो नाटक का मर्म है या जो नाटक की मेन उद्देश्य है उसको भी वे समझ सके और उनके दिल तक वो बात पहुंच सके। ठीक है, ऐसे संवाद क्लिष्ट और तत्सम शब्दावली युक्त होने पर भी स्वाभाविक लगते हैं। अब बात यह है कि देखो, तत्सम शब्दों का प्रयोग किया तो जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कि पूरी तरह से सिर्फ पूरा का पूरा जो डायलॉग होगा, जो भी संवाद होंगे वो तत्सम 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 में भी जाए, या फिर ऐसा भी नहीं है कि सभी तरह के जो संवाद होंगे वो क्लिष्ट भाषा में जाए। कहीं कहीं क्लिष्ट भाषा का प्रयोग किया जा सकता है, कहीं कहीं तत्सम, तत्सम समझते हो ना, संस्कृत के ऐसे शब्द जो कि हिंदी में जोड़ लिए गए हैं, तो उन शब्दों का प्रयोग किया जा सकता है। ठीक, जैसे रामलीला में अंगद की भूमिका निभाने वाला पात्र रावण से कहता है, पता है आपको अंगद कौन थे?
हाँ ठीक है, जामवंत जी के पुत्र अंगद जो राम जी का संदेश लेकर लंकापति रावण के पास गए थे, तो वो क्या कहते हैं रावण से? हे रावण, तू जगत जननी सीता को राम के हवाले कर दे, वरना तेरा सर्वनाश निश्चित है। ठीक है, यहाँ जगत जननी का अर्थ दर्शक नहीं जानते हैं, पर उन्हें सीता के चरित्र के बारे में आसानी से पता चल जाता है कि वो सीता के बारे में ही बात कर रहा है। तो यहाँ पर देखो, भले ही किसी ने जगत जननी का अर्थ नहीं पढ़ा हो, नहीं जानता हो, लेकिन चूंकि वो पौराणिक कथाओं से भली भांति परिचित है, सुनते आए हैं कि सीता माता का हरण लंकापति रावण के द्वारा किया गया था और अंगद दूत बनकर गए थे और वहां पर रावण को चेतावनी दी थी, तो वो अनुमान लग जाता है कि ये सीता माता के बारे में ही बात की जा रही है। ठीक है, तो तत्सम शब्दावली हो या क्लिष्ट शब्दावली हो, परिवेश के अनुरूप वो भी समझ में आ ही जाती है दर्शकों को। हाँ, यदि अलग से कहीं कुछ विचार होंगे, अलग से कहीं कुछ ऐसे डायलॉग्स होंगे जिनकी ऐतिहासिक कहानी किसी को नहीं पता, पौराणिक कथा के बारे में नहीं पता, तब जरूर ऐसा कुछ हो सकता है, लेकिन जो पता है उसके बारे में आसानी से समझा जा सकता है। प्रश्न है तीसरा, समाचार पत्र के किसी कहानी नुमा समाचार से नाटक की रचना करें। अब देखो, समाचार पत्र के किसी कहानी नुमा समाचार से कहानी नुमा होना चाहिए और उसी से नाटक की रचना करना है। देखते हैं किस तरह से रचना की जा सकती है कि कोई भी एक समाचार पत्र है, कोई हम स्टोरी पढ़ रहे हैं कि भाई यहाँ ये घटित हुआ, वहाँ वो घटित हुआ, तो हम उसमें नाटक की रचना किस तरह से करेंगे। रांची, दिनांक 24 मार्च। पैसों की तंगी के कारण रमेश ने अपनी पुत्री अलका का विवाह रोक दिया था कि उसके मित्र सुरेश ने उसकी बेटी के विवाह पर सारा भार अपने ऊपर लेकर उसका विवाह निश्चित तिथि पर कराया। ठीक है, अब एक दो मित्र थे, एक का नाम था रमेश और दूसरा सुरेश। रमेश के पास पैसे नहीं थे, लेकिन बेटी के विवाह की तारीख निश्चित हो गई थी, लेकिन पैसों की कमी के कारण वो विवाह को रोक देता है। लेकिन उसका जो मित्र था सुरेश, उसने उसकी बेटी का विवाह उसी निश्चित तिथि पर करवा दिया। ठीक है, अब क्या हुआ, आज के युग में मित्रता की ऐसी मिसाल कम ही दिखाई देती है। सुरेश की इस पहल पर मोहल्ले वालों ने भी रमेश की सहायता की। इस समाचार का नाट्य रूपांतरण निम्नलिखित होगा कि इस तरह की ये कहानी है। अब नाट्य रूपांतरण कैसे होगा, कौन-कौन मेन कैरेक्टर होंगे, किस तरह से वो डायलॉग बाजी होगी, वो देखते हैं। तो ये प्रश्न आ सकते हैं कि छोटी सी कोई घटना दे दी जाएगी और आपसे ये कहा जाएगा कि इसे नाट्य रूपांतरित कीजिए। नाट्य रूपांतरित का अर्थ है नाटक में परिवर्तित करना, कोई भी कहानी को नाटक में परिवर्तन करना। ठीक है, समझ में आया? ये समझ में आ रहा है? तो अब हमें करना है कि देखते हैं दोनों मित्रों के बीच की जो वार्तालाप है और मित्रता की जो पहचान है उसको नाटक के रूप में कैसे रखा जा सकता है। स्थान घर का बरामदा, रमेश सिर पकड़कर बैठा है, उसकी पत्नी पूनम और पुत्री अलका भी उदास बैठे हैं क्योंकि अब उनके पास पैसे नहीं थे। किसके पास पैसे नहीं थे? रमेश के पास। ठीक है, रमेश अपनी बेटी अलका का विवाह करना चाहता था, लेकिन पैसों की तंगी के कारण अब उसका विवाह स्थगित ही हो गया है। उसके मित्र था एक सुरेश। अब देखते हैं पूनम। पूनम, पत्नी का नाम पूनम है, बेटी का नाम अलका है। समझ में आया? रमेश की पत्नी है पूनम और रमेश और पूनम की बेटी है अलका। पूनम रमेश को समझाते हुए, कोई बात नहीं, धंधे में नफा नुकसान होता रहता है, अभी कुछ दिन की मोहलत मांग लेते हैं, लड़के वाले मान ही जाएंगे। ऐसे अपने पति को ढांढस बंधाती है, अपने पति को सांत्वना देती है। तो रमेश क्या कहता है, लिखा है रुंधे स्वर में। अब जिसका मतलब जिस बेटी का पिता विवाह की तारीख डिसाइड करने के बाद भी पैसों की तंगी के कारण निश्चित तिथि पर विवाह नहीं कर पा रहा, तो उसका वो मतलब वो सब कुछ ऐसा लगता है जैसे सब कुछ उसने खो दिया। तो वो रुंधे स्वर में मतलब बोलना चाहता है लेकिन गला भरा हुआ है, बोल नहीं पा रहा है, तो कैसे कहेगा वो, अब कुछ नहीं हो सकता, अब तो यह है विवाह रोकना ही होगा, ऐसे करके। तभी दौड़ता हुआ सुरेश वहां आता है। अब उसके मित्र को जब ये पता चला होगा कि रमेश दुखी है, तो वो आता है सुरेश। सुरेश कहता है, अरे रमेश, मैं ये क्या सुन रहा हूं, अलका का विवाह नहीं होगा? रमेश मंद स्वर में, क्योंकि रमेश की जो स्थिति है वो बहुत दयनीय है। एक तो बेटी का पिता, बेटी के पिता को तो पहले ही बहुत सारी यातनाएं सुननी पड़ती थी, बहुत सारी बातें सुननी पड़ती थी, और ऊपर से विवाह की तारीख पक्की होने के बाद भी अब विवाह रोकना पड़ रहा है, तो ऐसे में उस पिता की दयनीय स्थिति हो गई। अब उसका मित्र आता है और वो कहता है कि ये क्या मैं सुन रहा हूँ, क्या अलका का विवाह रुक गया है, रोका गया है? तो कहता है रमेश बिल्कुल मंद स्वर में, क्या करूं, व्यापार में घाटा पड़ गया है, सब कुछ समाप्त हो गया। कहता ना सब खत्म हो गया भैया, अब कुछ नहीं किया जा सकता दोस्त, मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे हाथ में अब कुछ भी नहीं है। सुरेश आवेश में, मतलब एकदम जोश के साथ, क्या मैं मर गया हूं? अलका मेरी भी तो बेटी है, मैं करूंगा उसका विवाह, ऐसा करते हुए। पूनम, इसे कहते हैं मित्र दिल में कसक उठी तो आया भागा भागा। उसी समय वहां मोहल्ले के कुछ लोग आ जाते हैं। एक बुजुर्ग, उन्हीं मोहल्ले के लोगों में से एक बुजुर्ग कहता है, रमेश घबराओ मत, अलका हम सबकी बेटी है, हम सब मिलकर उसका विवाह करेंगे, क्यों भाइयों? सब एक स्वर में हाँ कहते हैं और पर्दा गिरता है। इस तरह से कहानी का नाट्य रूपांतरण किया जा सकता है। बस नाटक जब होता है तो पूरी तरह से संवादों को इस तरह से सुनिश्चित किया जाता है कि कौन सा डायलॉग या कौन सा संवाद किसके द्वारा बोला जाएगा, ठीक है। और वो भी पूरा, जैसे अब ये जो ब्रैकेट के अंदर जो लिखा होता है ना, इसको सूत्रधार कहते हैं। सूत्रधार उसको पढ़ता है, जिसमें आपने आ, सुना होगा नैरेटर, हिंदी में उसको सूत्रधार कहते हैं। तो सूत्रधार उनको कह, फिर बाद में कहता है कि पर्दा गिरता है। ये सूत्रधार का काम रहता है, नैरेटर का काम रहता है कि अब रुंधेश्वर में कहा या भागता हुआ आया, ठीक है। ये सब हो गया क्लियर, ठीक है। चलते हैं आगे। चौथा प्रश्न है उसका क, अध्यापक और शिक्षक के बीच गृह कार्य को लेकर पांच पांच संवाद लिखिए। अब अध्यापक ने अपने शिक्षकों को गृह कार्य दिया होगा, अब उन अध्यापक और शिक्षकों के बीच का पांच पांच संवाद लिखना है। शिक्षक और विद्यार्थी के बीच गृह कार्य के विषय में संवाद। शिक्षक, अमर, लगता है आज तुमने फिर गृह कार्य नहीं किया है। ये गृह, गृह मीन्स होता है घर, आपको भी पता होगा, ठीक है। और एक होता है ग्रह, ग्रह मीन्स होता है नक्षत्र, ठीक, याद रखिएगा। अमर क्या कहता है, सर गृह कार्य तो किया था पर कॉपी नहीं मिल रही है। <laughs> अक्सर बच्चे यही कहते हैं। शिक्षक, तुमने कल भी यही बहाना बनाया था। अमर, नहीं सर, सचमुच आज तो मैंने काम किया था। शिक्षक, फिर तुम्हारी कॉपी कहाँ है? याद आया सर, वह कॉपी मैं मेज पर भूल आया, ठीक है, इस तरह से कह दिया। शिक्षक, मैं तुम्हारे पिताजी के पास फोन करके पता कर लेता हूं। नहीं सर, फोन मत कीजिए, हो सकता है कि वह कॉपी मेरी छोटी बहन ने वहां से हटा दी हो, कल मैं आपको अवश्य दिखा दूंगा। शिक्षक, सच कह रहे हो? अमर, हाँ सर, यदि गृह कार्य ना दिखाए तो आप मेरे पिताजी को फोन करके बता दीजिएगा। हो गया। अब लिखने थे पांच पांच, तो यहाँ पर ये देखो, पहला संवाद शिक्षक के द्वारा, दूसरा संवाद, तीसरा संवाद, ठीक है, चौथा संवाद और यहाँ पर पांचवा। तो शिक्षक के भी पांच संवाद हो गए और स्टूडेंट या अमर के भी पांच संवाद हो गए। अब है ख, एक घरेलू महिला एवं रिक्शा चालक को ध्यान में रखते हुए पांच पांच संवाद लिखिए। रिक्शा चालक, रिक्शा चलाने वाले और एक घरेलू महिला है। घरेलू महिला एवं रिक्शा वाले के बीच संवाद। महिला, ओ रिक्शे वाले, अमर कॉलोनी चलोगे? रिक्शा वाला, हाँ चलूंगा। कितनी सवारियां हैं? महिला, मैं अकेली हूं और ये थोड़ा सा सामान। रिक्शा वाला, ठीक है, पचास रुपए दे देना। पचास रुपए? तुमने तो लूटी मचा रखी है, लूट रहे हो क्या? बहुत लूट रहे हो भैया, ठीक है। रिक्शा वाला, मैंने तो मुनासिब किराया ही बताया है, ज्यादा लग रहा है तो दो चार रुपए कम दे देना।
महिला, पर आते हुए तो मैं पच्चीस रुपए ही देकर आई थी। रिक्शा वाला, तब सामान नहीं था आपके पास, फिर वहां से मुझे खाली ही लौटना पड़ेगा। महिला, चालीस रुपए ले लेना, यह सामान उठाकर रिक्शे पर रखो और चलो। रिक्शा वाला, खून जलाकर रिक्शा चलाना पड़ता है बहन जी, पर आप लोग हम लोगों की मेहनत को नहीं समझते हो। आप पैंतालीस रुपए दे देना बस, आप कुछ मत कहना। इस तरह से एक आम स्त्री और एक रिक्शा वाले के बीच का ये संवाद हो गया। तो संवाद समझ रहे हो आप कैसा है? जो संवाद जिसकी तरफ से होगा वो उसी के लेवल का होना चाहिए। घरेलू महिला सामान लेने गई थी, रिक्शा वाले को बुलाती है, अक्सर ऐसा ही होता है, वो बता रहा है पचास, फिर महिलाएं कहती है नहीं नहीं कम दे देना भैया, तो वो कहेगा कितना, तो ये सब यहाँ पर हो जाता है। और नाट्य रूपांतरण भी इसी तरह से संवादों के आधार पर किया जाता है। क्लियर हुआ? ओके, चलो आशा करती हूँ सभी प्रश्न ध्यान से सुन लिए हैं और अब इनके उत्तर आप लिख सकते हो। लिख सकते हो। यदि परीक्षा में आपसे पूछा जाएगा, कोई भी छोटा सा कुछ पैराग्राफ दे दिया जाएगा और आपसे कहा जाएगा कि इसे नाट्य रूपांतरित कीजिए, तो आप कर लोगे। वेरी गुड, बने रहिए हमारे साथ, हम हैं ना आपके साथ। हिंदी मीडियम मैग्नेट ब्रेन्स कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की online school education 100% free provide करता है। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं की वीडियोस भी देख सकते हैं फ्री। और मैग्नेट ब्रेन्स बुक्स और ई बुक्स भी आ गई हैं, हाँ, जिनमें है एमसीक्यू, सैंपल पेपर्स, पीवाईक्यू, सभी तरह की जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनको क्रैक करने का रामबाण इलाज है ये मैग्नेट ब्रेन्स बुक्स। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। Bye, thank you so much.